हेलो दोस्तों, कभी आपने सोचा है कि क्या एटम का साइज हम निकाल सकते हैं? क्या किसी इजीली एक्सपेरिमेंट की मदद से हम एटम का साइज फाइंड आउट कर सकते हैं क्या? And the answer is yes. तो मेरा नाम है Shirish Kumbhar and I am graduate from IIT Roorkee and चलिए शुरू करते हैं। तो फर्स्ट ऑफ ऑल हम लेंगे oleic acid. अब oleic acid ही क्यों लिया? Because इसकी मोनो एटॉमिक लेयर बनाना है आसान। अब ये मोनो एटॉमिक लेयर क्या होती है इसको समझते हैं। क्या आपने बचपन में कभी कंचे खेले होंगे ना? अब कंचे खेलेंगे तो मैं ज़मीन पर जब कंचों को रखूंगा तो वो ऐसे फैल जाएंगे, ऐसे ज़मीन पर फैल जाएंगे। तो ये क्या हो गया? मोनो कंचा लेयर। अब कंचे की जगह एटम आ गया तो मोनो एटॉमिक लेयर। तो बड़ा simple सा फंडा यूज करेंगे, इसे हम समझते हैं कि area into thickness T is equals to volume. इस simple से फंडे की मदद से हम फाइंड आउट करेंगे एटम का diameter. तो oleic acid लिया, इसका 1 सेंटीमीटर क्यूब ले लिया, इसे मिक्स किया alcohol के साथ में एंड हमने बना लिया 20 सेंटीमीटर क्यूब का सॉल्यूशन। अब इस सेंटीमीटर, 20 सेंटीमीटर क्यूब में से 1 सेंटीमीटर क्यूब बाहर निकाल लिया और इस 1 सेंटीमीटर क्यूब सॉल्यूशन के साथ में हमने फिर alcohol मिला लिया ताकि बाद में फिर से 20 सेंटीमीटर क्यूब का सॉल्यूशन आ गया, यानी कि दो बार डाइल्यूट कर दिया हमने। अब देखिए इस सॉल्यूशन को जब हम लिक्विड पर डालते हैं, पानी पर डालते हैं, तो पानी पर डालने से पहले हमने यहाँ पर पाउडर स्प्रिंकल किया हुआ है ताकि जब इसे लिक्विड को डाला जाए, यानी कि oleic acid को इस पर डाला जाए, तो पाउडर को ये पुश कर दे। इनफैक्ट आप इसको वीडियो में भी देख सकते हैं। तो जब ये आया तो यहाँ पर ये oleic acid को जब हमने डाला तो यहाँ पर इसने पाउडर को पुश कर दिया और ये एक लेयर बना दी, इसने मोनोएटॉमिक लेयर बना दी। इस लेयर को स्केल की मदद से हम diameter फाइंड आउट कर सकते हैं और I can say अगर diameter आ गया तो इसका एरिया आ गया। एरिया इनटू this thickness, ये जो thickness बनी है वो बनना चाहिए volume of oleic acid. Volume हमने तो ड्रॉप किया था, तो मैं मान लेता हूं ऐसे एन ड्रॉप्स हमने डाले थे, एक ड्रॉप का वॉल्यूम लेट से we not मान लिया, तो टोटल कितना वॉल्यूम आया, एन इंटू we not. अब सारे में थोड़े ना वॉल्यूम oleic था, कितना था, हमने एक बार उसे डाइल्यूट कर दिया था, वन बाय ट्वेंटी टाइम्स कर दिया था, फिर दोबारा डाइल्यूट कर दिया था, वन बाय ट्वेंटी टाइम कर दिया था। तो ये effective volume of oleic acid आ चुका है और वही यहां पर हम सब्स्टिट्यूट करेंगे।
एरिया हमने निकाल लिया है मेजर करके, तो बचा कौन? अभी टी बचा हुआ है, तो टी निकाल लिया। और टी है क्या? thickness. अब हमने बनाया क्या था? मोनो एटॉमिक लेयर, यानी कि ये जो thickness बनेगा, ये thickness I can say diameter of molecule बन जाएगा। समझ सकते हो ना, diameter ऑफ मॉलिक्यूल। तो यहां से एक रफ estimate हमारे पास बन जाएगा कि एटम का जो साइज है वो कितना होता है, and that comes around ten power minus nine metre. तो है ना अमेजिंग बात, बिना किसी हाईटेक इक्विपमेंट की मदद से simple physics और थोड़ी सी केमिस्ट्री की मदद से हम निकाल सकते हैं rough size of an atom. तो बच्चा ऐसे कई सारे अमेजिंग वीडियोस आते रहेंगे, तो make sure to subscribe to this channel.